नमस्कार, मैं हूं ram kinnkar, हाजिर हूं mcd ki ram kahani को लेकर। एक जो विकसित समाज होता है वह समाज कैसा होता है? क्या वो बहुत अत्याधुनिक आधुनिक होना चाहिए या फिर वो ऐसा समाज होना चाहिए जो अपनी विरासत को संजोए हुए हो, या फिर विरासत को संजोने के साथ ही वो बहुत अत्याधुनिक हो? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिसके जरिए एक स्वस्थ समाज की कल्पना की जा सकती है। अमूमन अगर आप भारत के बारे में देखेंगे तो ये साफ तौर पर कहा गया है कि 2032 तक या फिर कहें 40 तक एक विकसित राष्ट्र इसे बनाने की कोशिश की जाएगी। अब मैं आता हूं हाईकोर्ट की एक टिप्पणी पर, जिसने साफ तौर पर इसी से रिलेटेड एक टिप्पणी की और साफ तौर पर कहा कि बहुत हो गया पीर बाबा मजार और मंदिर, कम से कम विरासत तभी होगी जब लोग सांस ले पाएंगे। दरअसल एक याचिका लगाई गई थी मेहरौली इलाके में, एक आशिक अल्लाह दरगाह, उसे डिमोलिशन था उसका, उस डिमोलिशन पर सुनवाई हुई तो हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस ने इस बाबत टिप्पणी किया और टिप्पणी पर उन्होंने यही साफ तौर पर कहा कि कम से कम सांस लेने दीजिए। हर जगह बहुत ज्यादा ये जो स्मारक हैं ये मिल जाएंगे, लेकिन सांस तभी ले पाएंगे जब साफ तौर पर ये सब पेड़ पौधे बचे रहेंगे। और इवन ग्रीन लंग्स कहा जाता है, जैसे जो वन एरिया है, जो ग्रीन एरिया है, इनको ग्रीन लंग कहा जा रहा है। जहां मैं खड़ा हूं, अगर आपको आप देखेंगे तो यहाँ पे भी काफी ज्यादा ग्रीन ग्रीन आपको दिखाई देगा। तो ये ग्रीन लंग्स कहे जाते हैं, फेफड़े कहे जाते हैं। तो हाईकोर्ट ने साफ तौर पर टिप्पणी की है कि जब ग्रीन ये फेफड़े बचे रहेंगे, लोग सांस ले पाएंगे, तभी अपनी विरासत का मजा लोग ले पाएंगे। तो इसलिए वन क्षेत्र में, ग्रीन बेल्ट में किसी की रिहाइश की अनुमति नहीं दी जा सकती। कोर्ट ने साफ तौर पर यह बात कही और कोर्ट ने यह भी कहा कि आप जरा जाकर ढूंढ डालिए कि कहां पर यह जंगल मिलेगा। और अमूमन देखिए कि अगर दिल्ली की मैं बात करूं तो पहले के मुकाबले आंकड़ों में ये ग्रीनरी कम या अधिक हो सकती है, लेकिन वक्त के साथ ये जो चीजें हैं वह साफ तौर पर दिखाती हैं कि किस तरह से आने वाले वक्त में ये जो तमाम ग्रीन बेल्ट हैं कैसे अतिक्रमण का शिकार हो रहे हैं। शायद यही वजह से दिल्ली हाईकोर्ट को ये तल्ख टिप्पणी करनी पड़ी। तो साफ तौर पर यह कहा गया कि किसी भी तरह की धार्मिक संरचना को आधार बना करके किसी भी ग्रीन बेल्ट में इस तरह का अतिक्रमण बिल्कुल नामंजूर है। तो स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, हर रोज एक पेड़ लगाइए और साफ तौर पर दिल्ली के वन को बचाइए। इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।